हेलो दोस्तों, मैं Saurabh Malik आप सभी का आज की शॉर्ट वीडियो में स्वागत करता हूं। और आज की शॉर्ट वीडियो में दोस्तों जो क्वेश्चन हम देखने वाले हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। ये सभी क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट होते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए और पाँच में से आप कितने क्वेश्चंस के आंसर कर पा रहे हैं वो भी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक मेरी प्रोफाइल फॉलो नहीं किया Unacademy पर और टेलीग्राम पर, तो नीचे दोनों के लिंक दिए गए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से जाके आप फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे आपको सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। Unacademy पर कोई भी सब्सक्रिप्शन आप join करते हैं या फिर कोई भी स्पेशल क्लास देखते हैं पहली बार, तो आपके लिए एक कोड है जो कि आप यूज करके सब्सक्रिप्शन भी join कर सकते हैं और आप इससे कोई भी स्पेशल क्लास देख सकते हैं। STUDY10 कोड है, आप इसको यूज करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, ज्वालामुखी से निकलने वाली गैसों में किसकी मात्रा सर्वाधिक होती है? तो जल्दी से आंसर बता दीजिए। देखिए ज्वालामुखी में, सॉरी ज्वालामुखी से निकलने वाली गैसों में सबसे अधिक मात्रा होती है जलवाष्प की, यानी कि ऑप्शन आपका डी करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है, ये आपका पहला क्वेश्चन था और हर एक क्वेश्चन का आंसर करिएगा। और दोस्तों वीडियो को प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है सारे के सारे। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन आपका आता है, नूरजहाँ जिनका वास्तविक नाम मेहरुन्निसा था, आ, किसकी पत्नी थी? ये आपको बताना है किसकी पत्नी थी। तो ये पत्नी किसकी थी दोस्तों? नूरजहाँ जिनका वास्तविक नाम मेहरुन्निसा था, ये किसकी पत्नी थी? जहांगीर की। बिल्कुल सही आंसर किया है और ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार आ चुका है। चलिए तीसरा क्वेश्चन आपका क्या कहता है, थर्ड क्वेश्चन है, मैच फिक्सिंग को अपराध घोषित करने वाला पहला दक्षिण एशियाई देश कौन सा बन गया है? भारत, नेपाल, श्रीलंका या पाकिस्तान? तो दोस्तों मैच फिक्सिंग को अपराध घोषित करने वाला पहला दक्षिण एशियाई देश बन गया है श्रीलंका। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ये एग्जाम में आ सकता है, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में नियंत्रक और महालेखा परीक्षक का वर्णन है? ये क्वेश्चन भी दोस्तों डायरेक्ट ऐसे ही एग्जाम में पूछा जाता है, तो आपको बताना है which article describe comptroller and auditor general of India. तो ये आपका आर्टिकल 148 के तहत आता है, यानी कि ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल की स्थायी कठोरता को दूर करने के लिए कौन सा पदार्थ प्रयोग किया जाता है?
तो ये भी काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है। तो जल की स्थायी कठोरता को दूर करने के लिए दोस्तों कौन सा पदार्थ प्रयोग किया जाता है? सोडियम कार्बोनेट, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये थे आज के पाँच क्वेश्चन। पाँच में से आपने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं सबसे पहले तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करिए, और अगर आप दोस्तों Unacademy पर मेरी लाइव क्लासेस नहीं देखते हैं अभी तक तो मैं आपको बता दूं कि Unacademy पर दो क्लास ले रहा हूं मैं, एक तो टू थर्टी पी एम पे दिन में और एक रात के ग्यारह बजे। दोनों ही क्लासेज में दोस्तों हंड्रेड प्लस क्वेश्चन कवर करा रहा हूँ और बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, आप प्रैक्टिस कर सकते हैं जाके। ढाई बजे की क्लास में मिलिएगा और रात के ग्यारह बजे वाली क्लास में भी ज़रूर मिलिएगा। वीडियो बहुत ही अच्छी होती है। मेरी प्रोफाइल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Unacademy की प्रोफाइल का लिंक, वहाँ से जाके आप मुझे Unacademy पर फॉलो कर सकते हैं रेगुलर वीडियो देखने के लिए। ठीक है, और कोड यूज करिएगा study ten, S T U D Y one zero. अगर आपको Unacademy पर कोई भी सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है तब भी आपको ये कोड यूज करना है, स्पेशल क्लास देखनी है तब भी यही कोड यूज करना है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, take care everyone, अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।